Burma cassette.
तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम कुछ तड़कते भड़कते भोजपुरी गानों के मज़े लेंगे, जिसको सुन के आपके अंदर का जानवर खोलते तेल में डुबकी लगा लेगा। तो अपने दिल को थाम लो और वीडियो के मज़े लो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री एक लौती ऐसी इंडस्ट्री है जहां आदमी, औरत, बुढ़ों के साथ साथ बच्चे भी हवस के शिकार हैं।
हमारे जवानी आके धधकता हीटर। तयाजू ना पमता हर गरमी लगा के थर्मामीटर, आजू ना पमता हर गरमी लगा के थर्मामीटर।
पता नहीं इस आधे उबले हुए अंडे को कहाँ कहाँ से गर्मी नापनी है। यही होता है जब स्कूल जाने की उम्र में पार्क में जाके गर्मी नापी जाती है।
पॉलिटिकल साइंस वो क्या होता है? वो क्या होता है? पॉलिटिकल साइंस या नया सब्जेक्ट हम सुन रहे, क्या चीज़ है?
खाना बनाने के बारे में।
मैं बता रहा हूँ, देश को ऐसे ही मल्टी टैलेंटेड लोगों की सख्त ज़रूरत है।
आजू ना पमता हर गरमी लगा के थर्मामीटर। थर्मामीटर।
और ऊपर से देख रहे हो इस चार्मेंडर रूपी प्राणी को, इसको कुछ फर्क नहीं पड़ता किसकी गर्मी बढ़ रही है, कौन कहाँ कहाँ से गर्मी नापने में लगा है, बस लगा है अपने नन्हे नन्हे हाथों और पैरों से ठुमका लगाने में।
ठंडाई दे हम तोर गरमी, भर दे हम हौदा में पानी। जनी हमारा के लइकत बूझा, तड़कत बा भीतरी जवानी। ठंडाई दे हम तोर गरमी, भर दे हम हौदा में पानी। खेले खाए
क्या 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 आपकी कानों ने भी वही सुना जो मेरी कानों ने सुना? जिसकी खुद की टंकी खाली हो वो दूसरों में पानी भरने की बातें कर रहा है। और सबसे बड़ी बात, पूरे 5 मिनट का गाना एक ही जगह पे खड़े खड़े खत्म हो गया। इसको कहते हैं असली टैलेंट।
ठंडाई दे हम तोर गरमी, भर दे हम हौदा में पानी। खेले खाए
पार्क के चौकीदार ने पहले ही वार्निंग दे दी होगी कि अगर तुम लोगों की गर्मी 10 मीटर के एरिया से बाहर आई तो सबको ठंडा कर दूंगा। खैर चलिए तो अपने रिक्शे को आगे बढ़ाते हैं और दूसरे स्टॉपेज पे चलते हैं।
तानी बोला कहिया कहबा तो रिक्शा वाला I love you, A rickshaw वाला I love you.
पहले लड़कियों को एक्टर, क्रिकेटर या मॉडल लोगों से प्यार होता था, लेकिन आजकल तो अगर रिक्शा वाला 20 रुपए की जगह 15 ले ले तो उससे भी हो जाता है।
वाला I love you, A rickshaw वाला
अरे हाँ मैडम, पता चल गया हम लोगों को, अब 108 बार जपोगी क्या? और स्वैग देख रहे हो रिक्शा वाले की, एटीट्यूड तो ऐसे है रिक्शा वाले की जैसे रिक्शा नहीं प्लेन चला रहा हो। गधे की दुम जैसी बाल, लेकिन स्टाइल तो ऐसे मार रहा है जैसे भोजपुरी इंडस्ट्री का शाहरुख हो।
पटाव। हमरा पीछा पड़ के सुनला कुछ ना पैबू तू, हमरा पीछा पड़ के सुनला कुछ ना पैबू तू।
जैसी इसकी हरकतें हैं, लगता भी नहीं कि दो चवन्नी छोड़ के इसके पास कुछ और होगा। खैर अब आगे बढ़ते हुए मैं मिलाऊंगा आपको भोजपुरी इंडस्ट्री के कुछ ऐसे लिरिसिस्ट से जिनको सुन के आपके कान में चुल मच जाएगी।
मेरी छोटी छोटी गेंद याने जमकर दीना बैट, या की सील उड़ा दी रे। दे बल्ला की चोट बलम ने गेंद फाड़ दी रे, दे बल्ला की चोट बलम ने गेंद फाड़ दी।
ये क्या बोल रही हो दीदी? लिरिक्स तो कोई इस लिरिसिस्ट से सीखे, और ऊपर से पूरा गाना इस लड़की ने ही गा लिया। इस बतख जैसे चेहरे वाले प्राणी के दो लाइन भी नहीं है, बस गंदी गंदी एक्सप्रेशन ही दे रहा है पूरे गाने में। अगर आप लोगों को ये लिरिसिस्ट चुटिया लगा तो अगले वाला इसका भी बाप है।
कुएं पे या मुंह कर कहने धोला, सारे गांव में हो रहा से तेरी भान का रोला, सारे गांव में हो रहा से तेरी भान का रोला।
वैसे ये कहना तो चाहता है बहन का रोला, लेकिन हमें कुछ अच्छे अच्छे दो संस्कारी शब्द सुनाई दे रहे हैं।
6 महीने में आवे।
और गाने का लॉजिक देख रहे हो, जीजा का इतना बड़ा घर है लेकिन साली को मेकअप लेके सर पे मटका लेके पानी भरने जाना पड़ता है बाहर। और ऊपर लड़की नुक्कड़ में बैठे हुए चार अधेड़ उम्र के नशेड़ियों को देख के ऐसे मुस्कुराती है जैसे गर्लफ्रेंड की दोस्त को देख के बॉयफ्रेंड। और बस इतने में ही चारों नशेड़ी चल दिए संस्कारी चुड़ैल के पीछे पीछे। मैं सच बता रहा हूँ, इस लड़की के लक्षण मुझे ठीक नहीं लग रहे। वहाँ उन नशेड़ियों को देख के मुस्कुरा रही थी और अब ये दूसरी लड़की को देख के मुस्कुरा रही है। चल क्या रहा है यहाँ पर?
अब तो है मॉडर्न जमाना, जीजा साली का दीवाना, मेरे मन में बस गई हो।
माननीय उस्ताद चंपक लोटा जी, जमाना इतना भी मॉडर्न नहीं हुआ है कि जीजा साली का दीवाना हो जाएगा। इसके लिए जमाना अभी से इतना मॉडर्न है तो आगे चल के ये पूरा खानदान लपट लेगा।
लिख जो सके नहीं बना कोई ऐसा पे।
स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन, तूने चुराया मेरे दिल का चैन। स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन, तूने चुराया मेरे दिल का चैन। ओ ओ
अब इसको देखने के बाद इस वाले स्पाइडरमैन ने अपने अंदर के मकड़ियों के साथ अपने सारे जाले तोड़ दिए।
हर लड़की जो खाना चाहे तुम वो मीठा पान हो।
पता नहीं शायद स्पाइडरमैन को आर्थराइटिस की बीमारी हो गई है जो हड्डियां चटक रहा है। खैर चलिए आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक मारो और चैनल को सब्सक्राइब करो। उस लाल वाले बटन को दबाओ और घंटे को हिला दो ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।